आज से कुछ साल पहले हमें पता भी नहीं था कि सनस्क्रीन का इस्तेमाल कैसे करना है और क्यों करना है। आज तो फरमान जारी किया जा चुका है कि अगर एसपीएफ इस्तेमाल नहीं किया तो pigmentation, hyper pigmentation, melasma, acne, pimples, हर पॉसिबल परेशानी जो स्किन पर हो सकती है वो आपको हो जाएगी। और इसका कारण है हमारा बदलता हुआ एनवायरनमेंट। इतने बड़े बड़े ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, हमारी स्किन किस खेत की मूली है। इसीलिए एक और ऐसा इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है जिसने Skin care में अपना नाम रोशन किया है और बहुत ही इंपॉर्टेंट स्थान ग्रहण किया है, जो कि है विटामिन C। लेकिन जैसे ही हम मार्केट में विटामिन C टोनर्स या सीरम्स का प्राइस देखते हैं तो हम भाग जाते हैं कि भाई इसकी ज़रूरत नहीं है। देखिए, विटामिन C हमारी स्किन के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इस बदलते हुए एनवायरनमेंट में एक youthfulness, tighten tightening, lightening, suppleness आपकी स्किन को प्रोवाइड करता है अगर आप इसको सही ढंग से इस्तेमाल करें। अगर आप कोई ऐसे जन है जिसको अफोर्ड कर सकते हैं तो अपने लिए डेफिनेटली परचेज कीजिए। मैं आपको बताऊंगी कि अपने Skin care में आप इसको कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं to have the best of results. लेकिन अगर आप इसमें इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं तो आज मैं आपके लिए do it yourself remedy लेकर आई हूँ जो कि आपको विटामिन C के सभी बेनिफिट्स देगा, आपके डार्क स्पॉट्स को कम करेगा, आपकी स्किन को ब्राइटन करेगा, जो डलनेस रहती है उसको गायब करेगा, आपकी स्किन सपल हो जाएगी, सॉफ्टर हो जाएगी और आप काफ़ी खुश हो जाएंगे। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा और फिर एग्जीक्यूट कीजिएगा ताकि आपको बेस्ट रिजल्ट मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। आइए जानते हैं what all needs to be done. Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे हैं। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ कि कैसे आप vitamin C along with vitamin E, जी हाँ, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ब्यूटीफुल कॉम्बिनेशन है, इन दोनों का इस्तेमाल आपकी स्किन के लिए अगर आप इसको सही ढंग से, सही मात्रा में, सही ऑर्डर में इस्तेमाल करते हैं तो मैं आपको बता रही हूँ कि आपको बेबी स्किन पाने से कोई नहीं रोक सकता। आपके स्किन पर कितने भी परेशानियां क्यों ना हो, एक्टिव पिंपल्स हैं, एक्ने मार्क्स हैं, डार्क स्पॉट्स हैं, पिगमेंटेशन है, स्किन में डलनेस रहती है, काली परत स्किन पर आ चुकी है, इन सभी चीज़ों से आप निजात पा सकते हैं। और इन एनवायरमेंटल कंडीशन से अपनी स्किन को बचाना चाहते हैं तो ये दोनों आपके लिए गेम चेंजर हो सकते हैं। जी हाँ, सबसे पहली चीज़ जो मैं चाहती हूँ कि मेरा परिवार जाने वो ये है कि विटामिन C एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइट वेट है जो कि हमारा शरीर नहीं बना सकता। जी हाँ, इसीलिए हम बाहरी खाने पर निर्भर करते हैं कि ये हमारे शरीर में आए। ये इतना प्यारा कोफैक्टर इंग्रेडिएंट है ना कि मैं आपको नहीं बता सकती। ये पंद्रह और न्यूट्रिएंट्स के साथ मिलके काम करता है हमारे शरीर को एकदम चुस्त, दुरुस्त और तंदुरुस्त रखने के लिए। Let me point it very clearly to you कि अगर हमारे शरीर में विटामिन C की मात्रा बिल्कुल जीरो हो जाए तो हमारी मृत्यु भी हो सकती है। जी हाँ, ये इतना इंपॉर्टेंट फैक्टर है। कईयों के दांतों में पीलापन जमा होना स्टार्ट हो जाता है, प्लाक जमा हो जाता है। कुछ लोगों के बाल झड़ने लगते हैं, कुछ लोगों के झाइयाँ आ जाती हैं, डार्क स्पॉट्स आ जाते हैं, कुछ लोगों के नेल्स ब्रिटल हो जाते हैं, कुछ के गम्स एंड टीथ बहुत ज़्यादा अनहेल्दी हो जाते हैं, कोलेजन की कमी हो जाती है शरीर में, इसकी वजह से स्किन सैग करने लगती है, रिंकल्स आ जाते हैं, फाइन लाइंस आ जाती हैं।
तो ये सारी परेशानियां अगर आपके शरीर में हैं तो पोल्यूशन तो एक कांस्टेंट फैक्टर है सभी के लिए, लेकिन विटामिन C की डेफिशिएंसी भी हो सकती है, इसीलिए अच्छा खान पान खाइए। अब जब खान पान की बात आती है तो सीधा दिमाग में आता है नींबू और संतरा, इनमें विटामिन C होता है क्योंकि ये हमारे करिकुलम में था। बिल्कुल सही पहचाना आपने। संतरे की फैमिली को जितने फ्रूट्स बिलोंग करते हैं वो तो आप खाइए, डेफिनेटली खाइए। अगर हर रोज एक आंवला खा लेंगे ना तो मैं आपको बोल रही हूँ Preetiprerna का चैनल अनसब्सक्राइब करना पड़ जाएगा, क्योंकि कोई परेशानी बचेगी ही नहीं। जी हाँ, आंवला is a super food, food नहीं है सुपर फूड है। इट्स अ नेचुरल, मतलब जिलियंस ऑफ न्यूट्रिएंट्स, इतने न्यूट्रिएंट्स है इसके अंदर कि विटामिन C तो मतलब है ही ऑब्वियसली, पर बाकी सारे भी हैं, तो अगर वो खा सकते हो तो प्लीज डू दैट। लेकिन बेल पेपर्स इज समथिंग जिसमें संतरे से भी ज्यादा विटामिन C है, समझे? तो अपने सैलेड में शिमला मिर्च काटना शुरू कीजिए और रॉ ही खाइए। It's very tasty, believe me, मुझे तो बहुत पसंद है। तो ये आप डेफिनेटली सेवन कीजिए बिकॉज ये आपके शरीर में विटामिन C को रिप्लेनिश करेगा और कोई परेशानी आपको नहीं होने देगा। फाइन। लेकिन इसके बावजूद ये श्योर नहीं हो पाता कि जो विटामिन C आपने शरीर के अंदर दिया है वो हमारी स्किन तक पहुंच रहा है या नहीं। जी हाँ, ऐसा हो, हो जाता है कई बार। तो ऐसे केस में टॉपिकल एप्लीकेशन विटामिन C का मैजिक कर सकता है। जी हाँ, देखिए हमारी स्किन हमारा लार्जेस्ट ऑर्गन है जो कि मल्टीटास्किंग करता है। इससे पसीना भी आता है, ये टॉक्सिन्स भी रिलीज करता है और ये एब्जॉर्प्शन भी करता है। इसीलिए सही तरीके का विटामिन C आप डेफिनेटली चूज कीजिए क्योंकि आपकी स्किन इसको एब्जॉर्ब करती है। It's very important for you to choose the right product. ठीक है, तो अब हम टॉपिकली जब अपनी स्किन को देते हैं तो वो जो इफेक्ट है विटामिन C का वो इंस्टेंट दिखने लगता है। जी हाँ, आप एक हफ्ते में आपको दिखेगा कि भाई कमाल ही हो गया ये तो, वो डलनेस चली गई। मैं तो कह रही हूँ आप लोगों को बिफोर आफ्टर क्लिक करके रखो, मतलब बिफोर क्लिक करके रखो, आफ्टर एक हफ्ते के बाद आप देखना आपको कमाल हो जाएगा। आप बोलेंगे भाई हाँ डलनेस तो कुछ गई है, there is some sort of you know एक फिल्टर आपके चेहरे पर आ गया है। ये डेफिनेटली होगा। ऑब्वियसली बाकी फैक्टर्स भी हैं, खुश रहना है, स्ट्रेस नहीं लेना है, अच्छा खान पान, एक्सरसाइज, ये सब करेंगे तो काया पलट हो जाएगी आपके चेहरे की। ये तो मैं आपको डेफिनेटली बता सकती हूँ। अब हम शुरू करते हैं प्रोसीजर विटामिन C को आपके स्किन तक लेकर आने का। Step number one is washing your face. आप जिस भी क्लेंजर के लिए कंफर्टेबल हैं, पाउडर बेस्ड है या फिर फोम बेस्ड है या फिर सोप बेस्ड है, जस्ट जो भी आप यूज़ कर रहे हैं फिलहाल, उससे अपने फेस को अच्छे से थरली वॉश कीजिए। अगर आपके चेस्ट में या बैक में एक्ने है तो यहाँ पर भी आप इसको कर सकते हैं, यानी कि नहाते समय ये चीज़ आप कीजिए। The best time to use vitamin C for your skin is in the morning hours, it's very important. तो अच्छे से अपने चेहरे को आपने वॉश कर दिया जिस भी क्लेंजर से आप करते हैं, और इसके बाद आपको इस्तेमाल करना है एक टोनर। अब ये जो टोनर है ये मेरे घर में कांस्टेंट है, ये हमेशा बना रहता है। This is green tea toner, antioxidants का भंडार, जो कि आपकी स्किन पे जितना भी रेडिकल डैमेज होता है ना उसको होने ही नहीं देता। तो ग्रीन टी और इसमें मैंने कोई भी एसेंशियल ऑयल आप डाल सकते हैं। मैंने इसमें रोज़मेरी एसेंशियल ऑयल फिलहाल लिया हुआ है ताकि बालों में और स्किन में दोनों में इस्तेमाल हो सके। तो इसको आप अच्छे से स्प्रे कर लेंगे। और ये जो इंपॉर्टेंट स्टेप है ना, ये डैम्पनिंग वाला, it's very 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 important, क्योंकि विटामिन C आप ड्राई फेस पे नहीं लगाएंगे, आप डैम्प फेस पे लगाएंगे। इसीलिए स्टेप नंबर टू एक एंटीऑक्सीडेंट टोनिंग, मतलब और क्या चाहिए स्किन को, बहुत ही अच्छे से आप लगा लेंगे। इसके बाद आता है step number three which is your vitamin C का डिपोजिशन। अब विटामिन C कहाँ से आए? हम तो सीरम नहीं लगाते। अगर आप सीरम आप यूज़ करते हैं, आप अपने लिए चूज़ कर चुके हैं स्किन टाइप के हिसाब से, तो इस पॉइंट पे डैम्प स्किन पे आपको ये सीरम लगाना है। लेकिन अगर आपको ऐसे जन हैं जो नहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो अब मैं आपको बता रही हूँ कि आप अपने लिए एक बहुत ही अच्छा सा विटामिन C का पैक कैसे बना सकते हैं। It's not a pack, it's very convenient सा पैक जो कि आप सिर्फ you know pad dry करेंगे और आपकी स्किन को विटामिन C का डोज मिल जाएगा। इसके लिए सबसे पहली चीज़ जो आपको चाहिए वो है ऑरेंज पील पाउडर। मैं आपको बता दूं कि संतरे से ज़्यादा विटामिन C उसके छिलके में होता है, जी हाँ, लेकिन विटामिन C हीट सेंसिटिव होता है, तो उबालने उबालने के काम नहीं करने हैं। मैंने सिंपली छाया में जो संतरे के छिलके होते हैं उनको सुखाया है और जब वो अच्छे से अकड़ गए, टाइट हो गए, तब मैंने मिक्सी में घुमा के उसको पाउडर में तब्दील कर दिया और ये दरदरा सा पाउडर मुझे अचीव हो गया। This is home made orange peel powder, ठीक है। मैं हर साल थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड करती रहती हूँ, इसलिए ख़त्म नहीं होता, सेम डब्बा चलता जा रहा है। लेकिन अगर आप market based orange peel orange peel powder लेकर आते हो तो वो बिल्कुल महीन होता है, बिल्कुल एकदम मिट्टी जैसा होता है। आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर यकीन मानिए जो घर वाला होता है ना, जब मार्केट से लेके आओगे उसकी स्मेल चली जाएगी कुछ समय में, लेकिन जो घर वाला होता है आप सालों साल रख लो उसकी स्मेल वैसी की वैसी रहती है। और जैसे ही आप पानी में डालोगे ना, आपको याद आ जाएगा संतरे का स्वाद क्या था। It it is that amazing. तो ये मैं जो दरदरा पाउडर है इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। मैंने ये छोटे छोटे सैशेज मंगवाए हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जो कि टी बैग की तरह होते हैं। वेरी सिंपल, आपको बिल्कुल थोड़ा सा एक बार के लिए जितना चाहिए, मतलब आधे से भी कम टेबल स्पून मैंने इस बैग में डाल दिया और उसको अच्छे से गांठ लगा लिया है। सिंपल, कितना आसान है। मतलब ये संतरा आपका कितना आता है, मतलब जब सीजन में होता है तो कितना सस्ता होता है। सुखाइए, बनाइए और इस्तेमाल कीजिए। जब तक नहीं बनाया है, हमें हमें नहीं पता था, तो मार्केट बेस्ड भी आप ला सकते हो, नो प्रॉब्लम। लेकिन अगले सीजन के लिए बी रेडी कि ये बना कर रखना है। और जब ये टी बैग्स आप बना लोगे, मैंने यहाँ सात टी बैग्स बनाए हैं अपने लिए, just for this you know vitamin C का टोनर फॉर माई स्किन. आप छोटे छोटे बैचेस ही बनाइए, बनाने को तो आप सौ एक साथ बना दीजिए, नो प्रॉब्लम, लेकिन द बेस्ट इज़ कि हफ्ते हफ्ते के हिसाब से आप बनाइए ताकि ख़राब भी नहीं होगा।
और स्टोरेज भी आसान रहेगी। तो ये मैंने साथ के साथ बैग, एक किसी भी खाली, मेरे पास एम्प्टी एलोवेरा बॉटल थी, इसमें मैंने ये साथ के साथ बैग्स डाल दिए। और इसमें अगर आप गुलाब जल डाल सकते हैं which is a distilled water, nothing like it, otherwise आप नॉर्मल पीने वाला पानी भी डाल सकते हैं। डाल के अच्छे से बंद करके शेक करके ही आप इसका इस्तेमाल करेंगे ताकि वापस से वो जो एक्सेस गुलाब जल है वो वापस उनमें आ जाए। बहुत सारा आपको नहीं डालना है, जस्ट इतना कि वो सारे के सारे भीग जाए, दैट्स इट। इसके बाद अभी हमने अपने फेस को डैम्प किया था, आपको यही जो बॉक्स है उसको अच्छे से शेक करना है। एक बैग लेना है एंड जस्ट पैट इट, मतलब push it inside your skin. इसकी जो ब्यूटीफुल वो है ना खुशबू, आपको पता चल जाएगा, आपको खुशबू आएगी लिटरली ऑरेंज की। और आप अपनी स्किन पर इसको अच्छे से पैट ड्राई करेंगे डैम्प फेस पर ही। अब आप जो विटामिन सी लगाते हैं market based, you can not bring it around your eyes, you can not bring it around your mouth because it's strong, तो इचिनेस हो जाती है और कई लोगों को डार्कनेस भी हो जाती है। So be careful about choosing. इसको आप इत्मीनान से आंखों के ऊपर लगाइए, माउथ के अराउंड लगाइए, जहां जैसे लगाना लगाइए, no worries at all, it's natural and it's very very soothing. अच्छे से पूरे फेस को you know अच्छे से अपनी गर्दन पर एवरीवेयर उसको लगा के and then throw it away. दो आपने फेस वॉश किया था एंड एवरीथिंग, लेकिन आप इसको दोबारा यूज नहीं करेंगे, ठीक है। You have to throw it away, we don't want any bacteria हमारे चेहरे पर, तो थ्रो इट अवे. और आपका एक दिन का एक बैग यूज हो गया एंड गुड टू गो। ये आपकी स्किन को रेडी करता है कि अगर सन डैमेज होने की कोशिश हो भी स्किन पे तो स्किन थोड़ी हेल्दी रहती है ऑलरेडी, तो ज़्यादा परेशानी आपको नहीं होगी। समझ में आया? सन प्रोटेक्शन करता है, यूवी रेडिएशन से प्रोटेक्ट करता है, आपकी स्किन में कोलाजन बनाता है, सबसे इंपॉर्टेंट सपलनेस जो रहती है। कुछ लोगों की स्किन देखा ऐसे ट्यूबलाइट टाइप होती है उनकी, मतलब अंदर से ऐसे लाइट आती है। It's nothing but good collagen in their body. वो जो हाईलाइटिंग इफेक्ट होता है जब हम स्माइल करते हैं तो ये लाइट्स आती है, those are all vitamin C and good collagen in the body, और कुछ भी नहीं। इसको आप जब एक हफ्ता लगातार इस्तेमाल करेंगे तब देखेंगे कि क्या मैजिक यहाँ पर हो रहा है। आपके जितने भी ब्लेमिशेस हैं, जितने भी डार्क स्पॉट्स हैं, अनइवन स्किन है, सब कुछ एड्रेस होगा। You have to be patient, just be patient and put it all over your face. Done. इसके बाद आप लोगों को करना है स्टेप नंबर फोर, जिसके लिए आपको अपने चेहरे को मॉइस्चराइज करना है। अब मैं जो सनस्क्रीन यूज़ कर रही हूँ that's very moisturising for my face. मेरी ऑयली स्किन है तो मैंने अलग से मॉइस्चराइजर ना यूज़ करके डायरेक्टली इसी फेस सॉरी सनस्क्रीन को अपने पूरे चेहरे पर लगाया and I am ready to rock and roll. जी हाँ, इसके बाद आपको मेकअप करना है, आप मेकअप कीजिए। इसके बाद आपको बाहर जाना है, आप बाहर जाइए। डोंट एक्सपेक्ट फर्स्ट डे कि अरे कुछ तो हुआ ही नहीं, कुछ तो हुआ ही नहीं, फर्स्ट डे कैसे हो जाएगा। कंट्रोल, कुछ दिन इंतजार कीजिए। एक हफ्ते का बनाया है ना, एक हफ्ता पूरा यूज़ तो कर लो। ये एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छे रिजल्ट्स देते हैं अगर ढंग से किया जाए। अब आप गंदे मुंह के ऊपर कर दोगे तो रिजल्ट नहीं मिलने, आप पूरा प्रोसीजर करने के बाद गंदे हाथ लगा दोगे तो रिजल्ट्स नहीं मिलने। सो अब दिन भर आपने एंजॉय कर लिया, वीडियो बना लिया, एडिटिंग कर लिया, एवरीथिंग इज डन। अब रात के समय आप लोगों को अपने चेहरे को अच्छे से वॉश करके, मेकअप किया है तो माइसेलर वाटर, नहीं किया है तो अच्छे से जो भी फेस वॉश आप इस्तेमाल कर रहे हो, every portion of your face आपने क्लीन कर दिया। और इसके बाद सोने से पहले सिर्फ एक Vitamin E की कैप्सूल, जो लोग स्केप्टिकल हैं वो Vitamin E सीरम अपने लिए ऑर्डर कर लीजिए। I am very comfortable, मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स हमेशा मिले हैं। आपको सिर्फ Vitamin E की एक कैप्सूल लेनी है, dot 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 on your entire face and अच्छे से मसाज, डन। इसके बाद यू आर स्लीपिंग। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो इसके ऊपर मॉइस्चराइजर डेफिनेटली ट्राई कीजिए, ड्राई स्किन नहीं है तो चल जाएगा, only the vitamin E and you are good to go. Next day morning जब आप उठेंगे then again the entire vitamin C starts. तो अगर आप इसको एग्जैक्टली ऐसे ही करते हैं तो वन वीक में आई एम प्रिटी श्योर कि आपको विजिबल चेंजेस दिखेंगे। मैंने दो दिन किया है अभी and I am super happy with the results already. मैं वैसे भी बहुत खुश हो जाती हूँ। Vitamin C is something that I don't use serums and toners of vitamin C. मैं ऑरेंज पील पाउडर ही समथिंग और द अदर वे यूज़ करती रहती हूँ, तो it's sufficient. But this is something that I have come up with like and I am really liking it. मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इसको इस्तेमाल करके and I am pretty sure आपको भी करेगा। Vitamin C is highly highly oxidative, यानी कि खुद ही ऑक्सीडाइज हो जाता है और फिर किसी काम का नहीं रहता है। इसीलिए आई वुड सजेस्ट कि आप अपने एयर टाइट कंटेनर में रखिए और डार्क प्लेस पे रखिए, लाइट के साथ रिएक्ट कर जाता है। आपके जो सीरम्स होते हैं you have to be very careful, अगर उनका कलर हल्का सा भी चेंज हुआ है वो ऑक्सीडाइज हो गया, that's of no use now. तो प्लीज़ आप थोड़ा थॉटफुली जब आप किसी चीज़ में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको उसके डूज डोंट्स, उसके वर्क अराउंड सब कुछ देखना पड़ता है to get the best results for yourself. तो प्लीज़ आप इसको एग्जैक्टली ऐसे ही ट्राई कीजिए, बच्चों के लिए ट्राई मत कीजिए, बच्चों को उनकी नेचुरल स्किन है अभी उसको आने दीजिए, उसके बाद वो जब बड़े हो जाएंगे तब जो मर्जी करें, है ना, अभी के लिए आप नहीं करने देंगे। सो माय ब्यूटीफुल पीपल, कैसी लगी प्रस्तुति नीचे लिखकर मुझे अवश्य बताइए। लाइक करना मत भूलिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसके बारे में और पढ़िए और समझिए और अपनी स्किन को बहुत ज़्यादा यूथफुल और अमेजिंग और मज़ेदार बना लीजिए। आप सभी से मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए take good care of yourself and stay connected to PreityPrerna.